असलाम अलेकुम दोस्तों मैं शिहाब बाई बोल रहे हैं अभी मैं सॉद्य अरेबिय में अल्हम्दुलिल्ला आज सुबर पांच बजे में इदर पहुंचे इन्शालला हम लोग दुआ में याद रखना कल कुईद में 61 किलामीटर चलके आया मैं सफर शुरू करना का बात में पहली बात 61 किलामीटर एक दिन कंडिन्यू पैदल चलके आया कुईत का बोर्डर में 12 बज़े पहुंझे 11 बज़े पहुंझे वाद मैं आज सुबह फजर नमास का टाइम मैं साओधी में रोगी आप लोग दौा में याद रखना है मैं भी दौा में दौा करेगा सब के लिए पुरा उम्मत के लिए इन्शाला स्लामालेकों व्रऽमत लौह बरकात्OUT नाजरीन असलामालेकों व्रछमत लौह बर्चातु उम्मिद करता हूँ कि आप तमामLOगख खिर और था की व्रढ़्य का व्रिवस्त आप सबी को खुश कर रके तुआ उप लोग इस की रिंदित्ए देख रहे थे ये स्तालमी बोर्डर से पहले ही वो रुके हुए थे बोर्डर के करीब और अज नमज फजर के बाद उन्होंने वहां से अल्हम्दुलिल्ला सुभानला ये बहुत अच्छी खुश खबरी है गुर नियूज है शिहाब भाई के चाने वालों के लिए के वो एंटरी कर चुके हैं माशालला साओधिया अरबिया के अंदर जिस दिन काम बेसरी से इंतजार कर रहे थे आखिर वो दिन आ गया कि वो पहुँच गए हैं साओधिया में और इन्शालला बहुत जल्द पहुँचने वाले हैं मक्तुल्मकर्रमा क्योंकि साओधिया अरब साओधिया अरब के अंदर भी इंटर होने के बाद वो अपना सफर इन्शालला जारी रखेंगे मक्तुल्मकर्रमा पहुँचेंगे तो ये बहुत अच्छी खुशखबरी थी गुड नियूस थी कि शहाब भाई माशालला आज जो है एंटरी कर चुके हैं साओधिया अरब के अंदर नमाज फजर के बाद और कल जो उन्होंने कुएट के अंदर सफर किया वो जब से सफर शुरू किया है लगबब सरसे अदर वो बतला रहे है कि सबसे ज्यादा मेने इस सफर किया है 61 किलो मिटर तो माशालला 61 किलो मिटर का सफर करके वो सालमी बोडर के करीब पहुँचे और आज माशालला वो सुबह एंटरी कर चुके हैं सवादी अरब के अंदर आप लोग दौ कीजिए लारब बलिज्दत आगे का सफर भी आसान करे और अन्ला उनकी जो खाहिश तमन्ने अन्ला उसको पुरा फरमाए तो दोस्तों और जो वहाँ जाने की उम्मीद और खाहिश रखता है अन्ला रब लिज्दत उन सभी की हाद जिवह नसीब फरमाए वहाँ जाना असान फरमाए तो इंशालला मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ और शेहब भाई की हर नई अपडेट लाइ वीडियो आप लोगो वो इंशालला इस चैनल पर देखने को मिलती रही ही असलाम आलेकुम और रहमतुलाह वाराकातू